हेलो दोस्तों, आज हम बताएंगे इंटरलॉक ईंटा का कैसे जोड़ाई होता है और बिना उसमें plaster भी नहीं करना पड़ेगा आपको। अब क्लियर होगा बहुत अच्छा, जैसे टाइल पत्थर लगता है वैसे दिखाई देगा। joint बिल्कुल आमने सामने होगा, हर ईंट का joint सामने सामने, एक ईंट छोड़ के उसके सामने आध आध में joint एक सामने होगा नीचे से ऊपर तक। इस तरह से joint उसका बनता है, इसलिए दीवार इतना अच्छा लगता है। अगर थोड़ा सा इधर उधर होगा दीवार अच्छा नहीं लगेगा। और पूरा जो जितना भी रखना है आपको, नीचे से मसाला बिछाना है, एक सरिया का पीस ले लीजिए, उस पर बिछा दीजिए। उसके बाद ऊपर उसी के बराबर मसाला रखिए और एक छोटा पीस ले लीजिए, उसी में joint उसी के साइज रखते जाइए ईंटा। जब ईंटा उसी के साइज रखते जाइएगा, हर joint और नीचे वाला भी joint सब एक बराबर होगा। इस तरह से चुनाई आप कीजिएगा तो बिल्कुल पूरा दीवार ऑटोमेटिक सही होगा, कहीं भी कोई ख़राबी नहीं होगा। देखिए हम लोग किए हैं, ये दीवार कितना अच्छा हुआ है। इसी तरह से आप भी दीवार अगर कहीं भी करते हैं, अगर सरिया लेकर, तो आपको पूरा बराबर सीधा सरिया ले लीजिए, पूरा बराबर, ऊपर से भी joint नीचे से भी joint, सब joint एक साइज का होगा। और रह गया बात जो बीच में है, आधा एक लगाइए बराबर, और उसी के हिसाब से नीचे से ऊपर तक उसी हिसाब का आधा लगाइए और बिल्कुल चुनाई करते जाइए, पूरा बराबर हो जाएगा, कंप्लीट दीवार हो जाएगा। वो plaster नहीं करना पड़ेगा आपको, वैसे हो जाएगा क्लियर पूरा फाइनल। इतना अच्छा लगेगा दीवार कि आपको plaster भी करने का ज़रूरत नहीं है। plaster करके क्यों बेकार करना है सीमेंट बालू रेता और टाइम भी, इसलिए आप चारों साइड से उसमें पाँच इंची छः इंची का पट्टी बना दीजिए, पूरा चौरस इतना अच्छा लगेगा, मज़ा आ जाएगा देखने में और ज़्यादा सुंदर लगने लगेगा। जब ऐसे हो जाएगा तो आपको टाइल पत्थर कहीं लगवाने का ज़रूरत नहीं है। बाउंड्री में कहीं-कहीं ऐसे ही दीवार कर दें और बाकी सब plaster ये सब रह जाएगा, पत्थर लगाने का ज़रूरत नहीं है ना, ये झड़ेगा ना कुछ इसमें, ना टाइल हो, टाइल होता है छोड़ देता है बाद में, ये छोड़ेगा नहीं, ये तो ईंटा है, ब्लॉक है। इसलिए आप इसी को इसी तरह से आप चुनाई कीजिए और बनवाइए, पूरा क्लियर हो जाएगा, आपको कहीं भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा कोई plaster कराने का। आप जो देख रहे हैं, देखिए किस तरह से ये कितना आराम से कर रहे हैं और जो लेबर है मस्ती कर रहे हैं। इसी तरह से आप करिए और कराइए काम, बढ़िया होगा। plaster मत कराइए पूरा, हम लोग भी किए हैं, देखिए इधर plaster नहीं करेंगे, जो आगे दिख रहा है एक कावला उसी को plaster करना है।